है गाइज वेल्कम बैक टो एनादार ब्लोग सुवा गथा अब सबको एक और नया वीडियो में सो इस वक्त सुवा की सारे आट बज रहा है पजार की तरब जा रहा हो कुछ समान खरितना है तो वह खरित कर लाता हो अब यहां से खरे देंगे पान पान की बद खरेंगे खरे कि आए तो अब दो श्टागर पन खरेंगे लिए को दूदान ना दो श्टागर पन कोटा एक बिले लेश जार यह जो जीए सब्जीग खरे दने के लिए हो जो जोगे तेन बात रहा है काफी ज्यादा जाजी हो रहा है यह पता नहीं क्यों चीक रही है की लग बहुत है की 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 है उफर उट्टी नहीं नहीं इसको दबा इलेक्रिसिटी नहीं है गाइस तो मैं यहाँ पर बैटोंगा तो यह मेरे गोद में आकर यहाँ पर खेलेगा देख लिए नहीं आप लोगाइस की लग वो की लग वो माकर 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 एक टाहला की चौत्त हलो दोस्तों स्वागत आप सब हुनों का पता नहीं सावने वाले जना बाइक तो बाइक की साथ क्या कर रहा है कर दो आप पाइस तो बासकी बिलकुत साबने बेटा जाना पर रहा है अचलिए बासके हलत कुछ ऐसा है आप अब बढ़ी बाप है अगरतला बास्टेशन पर नगरजला बास्टेशन और बहुत जो से सुसु लगा है जाना वाला हुँ पाब्लिक ट्विलेट पर सामने ही है पाब्लिक ट्विलेट तो गैस अभी रेंटाउस धूनना चालू है एक्चलिए मैं इस एरिया पर आगए पर नाम क्या था भूल गया मैं अरे अस्वंपरा अस्वंपरा था अस्वंपरा है यहां पर जूंडाओ लेकिन यह पर कुछ ऐसा लग नहीं रहा है मिल पाएगा मुझे तो मैं तोड़ा और आगे जाके देखूंगा मिल पाया तो ठीक है वरना दूसरे अडिया पर चले हो गई इस धूप में काफी खत्रणाक सा हो रहा है एक चल चल के ढूना ज्यादा मुस्किल है तो कोई आया भी नहीं है तो टिकत हो जाएगा अभी तो किस गली पर हूँ पता भी नहीं है तो गई जबी देर बज रहा है और घर पर बापर साथ चुका हो मतलब गाओ की रास्ते पर हो अभी लेकिन नितना गर्मी है वाई क्या बताओ हालक खराब हो गया मेरी बास से आते आते मेरा ऐसा लगजा था कि बॉमीटिंग भी हो जाएगा इतना हालक खराबता तो रेंटोस शायद उसी को में फाइनेल कर दूंगा आज साम तक और गल जाने गाला हूँ रेंटोस में काइटोस मरी के गलका रेंटोस काफी बड़ा बाज आया है गैस एसा लग एक जितने भी मुर्गा है फूर सब की सब मुर्गा मुर्गया है उसलिखना डरकी मेरे मतलब हालत खरब होगे पनाने की दाप स्ट्राइब और सारे मुर्गया डर गया गैस आला तेरी तुछ तुम आप लोग ने देखा थोड़ी दिर पहले जो गारी से आया था वो इसलिए हमारे गाव की एक अंखिर का है तो उनका जो गारी है उसके ऐसा कर दिया था इसलिए इतना ज्यादा साउंड आ रहा था